नमस्कार प्यारे दोस्तों, आपके अपने चैनल PCS Vani में आपका हार्दिक स्वागत है। अभिनंदन। जैसा कि पता है दोस्तों, CTET के एग्जाम प्रारंभ हो चुके हैं। 28 और 29 दिसंबर को जो एग्जाम हुए थे, थे CTET के, उसका एनालिसिस हमने किया। तो दोस्तों उसमें पूर्व में जो परीक्षाएं आयोजित हुई हैं CTET की, उससे बहुत प्रश्न पूछे गए हैं, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से प्रश्न पूछे गए हैं। और दोस्तों एनईपी, ठीक है, 2020 और ncf 2005 से काफ़ी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो इसको दृष्टि में रखते हुए हमने सोचा एक वीडियो बना दें, हो सकता है अगले एग्जाम में आपसे प्रश्न फिर से पूछे जाए। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों जो ncf 2005 थी, ठीक है, ये चौथी ncf थी, ठीक है। इसके पहले उन्नीस सौ पचहत्तर और 1988 और 2000 में, ठीक है, ncf बन चुकी थी। इसका फुल फॉर्म होता है ncf का नेशनल करिकुलम, ठीक है, करिकुलम फ्रेमवर्क, यानी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, ठीक है, रूपरेखा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, ठीक है, रूपरेखा। दोस्तों ये प्रोफेसर एस पाल के अध्यक्षता में बनी थी, ठीक है। 2005 की जो ncf बनी थी ये प्रोफेसर एस पाल के अध्यक्षता में बनी थी। दोस्तों अब देखिए इसके प्रमुख उद्देश्य सिद्धांत क्या थे, एग्जाम में यही पूछा जाता है, तो आप इसको जान लीजिए। ये देखिए हमने लिख रखा है मार्गदर्शक सिद्धांत क्या है इसके, देखिए आपको बताते हैं। ज्ञान को विद्यालय के बाहर यानी जीवन के साथ जोड़ना, इसका मतलब जो है मार्गदर्शक सिद्धांत है, ठीक है। ज्ञान को विद्यालय के बाहर जीवन के साथ जोड़ना, ठीक है। सुनिश्चित करना कि अधिगम रटने की विधि से परे हो, यानी जो अधिगम हो रटने की विधि से बाहर हो, यानी रटन, रटन प्रणाली को ख़त्म किया गया। पाठचर्या को, ठीक है, समृद्ध बनाना ताकि पाठ्य पुस्तकों पर केंद्रित न रहकर बच्चों का सर्वांगीण विकास करें, ठीक है। इसके बाद दोस्तों परीक्षाओं को अत्यधिक लचीला, ठीक है, और कक्षा कक्ष के जीवन के साथ समेकित करना, यानी कक्षा कक्ष के जीवन के साथ इसको जोड़ना। इसके बाद दोस्तों देश की लोकतांत्रिक नीति के अंदर सरोकार का ध्यान रखते हुए निर्णायक पहचान को पोषण देना, ये ठीक है, लोकतांत्रिक नीति, जो लोकतांत्रिक नीति है दोस्तों उसको ध्यान में रखते हुए, ठीक है ना, निर्णायक पहचान को पोषण देना, यानी मतलब जो है राष्ट्रीय एकता की बात हो रही है, ठीक है। अब देखिए आगे चलते हैं।
इसके उद्देश्य क्या क्या हैं दोस्तों, ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसी से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ा, जोड़ना, ये हम बताएं हम। पाठचर्या, ठीक है, पाठ्यक्रम को केंद्रित ना होकर के, जो पाठचर्या का पाठ्यक्रम होगा, ठीक है, वो पाठ्यक्रम में केंद्रित ना होकर के बाल केंद्रित हो। ये बाल केंद्रित शिक्षा की बात करती है, यानी जो बच्चे हैं, ठीक है ना, उनको महत्व देना, उनको सम्मान देना, ठीक है। कक्षा कक्ष को गतिविधि से जोड़ना, कक्षा कक्ष को गतिविधि से जोड़ना, ठीक है। राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान विद्यार्थी तैयार करना, ठीक। राष्ट्रीय एकता की बात करता है, सामाजिक एकता की बात करता है, ठीक है। आगे देखते हैं इसकी विशेषताएं क्या हैं। पीआईटी भाषा, जो प्राथमिक स्तर की भाषा हो वो मातृभाषा होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार एक प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। मोटी किताबें, ठीक है, शिक्षा प्रणाली के असफलता का प्रतीक है, यानी मोटी किताबें नहीं होनी चाहिए, बच्चों को किताबी बोझ से मुक्त करना है, ठीक है, ऐसा इसका उद्देश्य है, ऐसी विशेषता इसकी। शिक्षण सूत्र, अज्ञात से अज्ञात की ओर, ठीक है, ज्ञात से अज्ञात की ओर, सरल से कठिन की ओर और मूर्त से अमूर्त की ओर। देखिए पहले सरल चीज़ें बताइए, इसके बाद कठिन की ओर आप ले जाइए। पहले आप कठिन बता दोगे फिर सरल बताओगे तो बच्चा क्या समझ पाएगा, तो ज्ञात से अज्ञात पहले उसको चीज़ें बताओ, समझाओ। पुस्तकालय स्वयं चुनने का अवसर दें, बच्चे को पुस्तकालय स्वयं चुनने का अवसर दें, यानी अपने मनपसंद की किताबें जो उसको पसंद हो वो पढ़ें। बिना बोझ के शिक्षा, सजा एवं पुरस्कार की भावना सीमित की जाए, जो सज़ा है उसको कम किया जाए, सज़ा की बात नहीं करती शिक्षा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों सांस्कृतिक कार्यक्रमों में मनोरंजन को स्थान दिया गया है, यानी इसमें जो है मनोरंजन यानी सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित कराएं, ठीक है। समावेशी शिक्षा की पर बल दिया गया है। समावेशी शिक्षा का मतलब क्या होता है आप जानते ही हो, ठीक है ना, यानी सभी बच्चों को साथ में लेकर चलना, वो चाहे विकलांग हो, चाहे मानसिक रूप से कमज़ोर हो, ठीक है, और प्रतिभाशाली सभी बच्चों को साथ में लेकर चलना, यानी सम समावेशी शिक्षा की बात करता है। बालक केंद्रित चहुमुखी विकास, बालक का चहुमुखी विकास, सर्वांगीण विकास की बात करता है, सामाजिक एकता की बात करता है, ठीक है। ये शिक्षा, ये जो शिक्षा मतलब ये राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 की दोस्तों ये सारी बातें करती हैं, ठीक है। शिक्षण विधि कैसी होनी चाहिए, खेल, खेल शिक्षण विधि, व्याख्यान शिक्षण विधि, कथन शिक्षण विधि, ठीक है ना, ओके। खेल पर जोर दिया गया था इसमें। प्रेम, सहयोग, दान, परोपकार, ठीक, और मानवीय मूल्यों का विकास, ऐसे मानवीय मूल्यों का विकास करना चाहिए, प्रेम का, सहयोग का, परोपकार का, ठीक है दोस्तों। तो ये दोस्तों इसके लक्ष्य और उद्देश्य थे जो एग्जाम में अक्सर इन्हीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। और जो शिक्षक है दोस्तों वो उसको मतलब एक सुविधादायक समझा गया है, सुविधादाता, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया था 28 दिसंबर की परीक्षा में, सुविधा दाता। शिक्षक को इसमें क्या समझा गया है? सुविधादाता, ठीक है ना। यानी मतलब शिक्षक केंद्रित परि मतलब जो है ये रूपरेखा नहीं है, ये बाल केंद्रित है, ठीक है ना, ये बाल केंद्रित, ठीक है ना, शिक्षा की बात करती है। ओके दोस्तों, और इसके बाद जो है हम एन ई पी से संबंधित प्रश्न बनाएंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। Thanks for watching this video, please subscribe this channel.